वीडियो के थंबनेल और टाइटल में भी दोस्तों देख ही लिया होगा फ़ोन पे से हम किस तरीके से लोन अप्लाई करेंगे। आज के इस वीडियो में दोस्तों आज हम लोग दोस्तों इसी के बारे में सीखने वाले हैं। यूट्यूब पे दोस्तों आपको काफ़ी वीडियो देखने को मिल जाएगा जिसमें दोस्तों आपको बताया जाता है कि आप इस तरीके से फ़ोन पे से लोन ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों सारे स्टेप को हम कंप्लीट करते हैं तो वहाँ पर दोस्तों हमें बताया जाता है कि फ़ोन पे से लोन नहीं मिलता है, सिर्फ हम लोग यहाँ से रिपेमेंट कर सकते हैं। जो कि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि दोस्तों लाइव प्रूफ के साथ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। फ़ोन पे से ही दोस्तों मैं आपको लोन लेके दिखाऊंगा। और दोस्तों लोन अमाउंट जो है मैंने अप्लाई किया था दोस्तों, और मैंने ज़्यादा लोन नहीं लिया था दोस्तों, थोड़ा बहुत मैंने यहाँ पर लोन अप्लाई किया था दोस्तों। और जो है मेरा अमाउंट जो है अप्रूवल मेरा दोस्तों ज़्यादा का आया था, लेकिन मैंने दोस्तों इसका जो है सिर्फ और सिर्फ दोस्तों मैंने दस हज़ार रुपये का दोस्तों यहाँ पर लेना चाहा लोन, और वो लोन अमाउंट दोस्तों हमारे बैंक अकाउंट के अंदर भी आ चुका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं सिखाने वाला हूँ दोस्तों और दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से दोस्तों हम लोग फ़ोन पे से लोन लेंगे और किस तरीके से अप्लाई करेंगे। वीडियो को जो है दोस्तों आपको शुरू से लेकर एंड तक देखना है, तभी जा करके दोस्तों आपको पूरी जानकारी पता चलेगी। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों उसके लिए जो है आपको फ़ोनपे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। अगर दोस्तों आपके पास पहले से फ़ोनपे एप्लीकेशन है तो आपको दोस्तों क्या करना है, उसे डिलीट कर देना है और इसका जो है लेटेस्ट वर्जन यानी कि दोस्तों लेटेस्ट आपको जो है 2023 का दोस्तों आपको लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर दोस्तों आपके पास पहले से होगा तो आपको मैं फिर से बता रहा हूँ, आपको दोस्तों उसे अनइंस्टॉल कर देना है। और मैंने दोस्तों आपको जो लिंक दिया दोस्तों लेटेस्ट वर्जन का, वहाँ से डायरेक्ट आपको डाउनलोड करना है, तभी जा करके दोस्तों आपको लोन मिल पाएगा। नहीं तो दोस्तों आप लोग जो है अपने हिसाब से दिमाग लगाओगे फिर मुझे बोलोगे कि भाई मुझे लोन ही नहीं मिल रहा है, तुम किस तरीके से बताए थे। तो इस इस चीज़ को आपको दोस्तों बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ रहा नहीं तो दोस्तों आप लोग वीडियो देखते रह जाओगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैंने दोस्तों यहाँ पर पहले से ही डाउनलोड कर लिया है और इसके बारे में जब मैंने रिसर्च करने लगा तो सारा चीज़ दोस्तों जैसे मुझे पता चला तो मैंने आप सभी के लिए वीडियो लेकर के आ चुका हूँ। अगर दोस्तों आपको पैसे की ज़रूरत होगी, लोन की ज़रूरत होगी, तो इस वीडियो को जो है आप बिना स्किप किए देखना। अगर दोस्तों स्किप करके देख लोगे तो मुझे मत कहना भाई लोन नहीं मिल पाएगा और आपके लिए दोस्तों ये वीडियो है ही नहीं, ठीक है। अगर आपको पैसे की ज़रूरत होगा तो स्टेप बाय स्टेप देखना बिना स्किप किए। तो सबसे पहले दोस्तों फ़ोन पे एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन में क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड कर लेते हैं फ़ोन पे एप्लीकेशन, सबसे फर्स्ट में दोस्तों आपको इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक प्रोफाइल ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसे कि यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा एक बार, और यहाँ पर दोस्तों क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है एक बैंक अकाउंट को दोस्तों लिंक करना होगा। यानी कि दोस्तों फ़ोन पे आप यहाँ पर जिससे आप यानी कि लोन लेना चाहते हैं उसके लिए दोस्तों आपको जो है यहाँ पर एक बैंक अकाउंट को जोड़ना होगा। उसी बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों आपका लोन जो है वो अमाउंट दोस्तों ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों लोन अमाउंट देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने बैंक अकाउंट को लिंक कर लिया है, तो आपको लिंक कर लेना है जैसे मैंने आपको बताया। यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों आपको ऐड बैंक अकाउंट में बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है और आपको होम पेज पर आ जाना है। आने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा, देख सकते हो दोस्तों फ़ोन पे फ़ोन पे का ही ऑप्शन में हम लोग अभी हैं।
फ़ोनपे में ही है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा रिचार्ज एंड बिल पेमेंट। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, सारा चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर दोस्तों आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है, जैसे कि काफ़ी लोग बताते हैं आपको कि आपको यहाँ पर लोन रिपेमेंट का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर हम क्लिक करके लोन रिपेमेंट पर क्लिक करके यहाँ से जितना भी रिपेमेंट होता है उनसे हम लोग लोन ले सकते हैं। जबकि दोस्तों ये बात बिल्कुल भी गलत है। मैं यहाँ पर दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैं अभी आपके सामने ही अप्लाई करके दिखाऊंगा लोन, और यहाँ पर मैं कहीं पर भी जाऊँगा नहीं, सिर्फ फ़ोन पे में ही अभी लोन अप्लाई करेंगे। तो उसके लिए दोस्तों आपको जो इस वाले नीचे वाले ऑप्शन पे आना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कुछ कंपनियाँ जो हैं अभी यहाँ पर फ़ोन पे से दोस्तों टाइप होकर के आपको लोन दे रही है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे टॉप में अभी अब कंपनी जो है दोस्तों बड्डी लोन। अब यहाँ पर दोस्तों बड्डी लोन एप्लीकेशन की बात करें, अब यहाँ पर काफ़ी लोग यहाँ पर बोलेंगे कि भाई मुझे ये बड्डी लोन वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। तो अगर आपको शो नहीं कर रहा है तो आप इस वीडियो को एंड तक देख लेना, आपको पूरी जानकारी पता चल जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी हम इसके इसी से लोन लेंगे तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, बड्डी लोन में हम जस्ट क्लिक करेंगे। अब जैसे दोस्तों हम यहाँ पर क्लिक कर दिए, इस तरीके का दोस्तों आपके सामने दोस्तों इस तरीके का आपके सामने इंटरफेस निकल के आ जाएगा। और आने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, देख सकते हैं बड्डी लोन डॉट कॉम। और दोस्तों हम लोग फ़ोनपे से ही लोन ले रहे हैं। मैंने आपको फर्स्ट में बताया था, फिर से मैं कट कर देता हूँ। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मैं फ़ोन पे ही वाले ही ऑप्शन में हूँ। यहाँ पर जैसे कि आप सभी देख पा रहे हो दोस्तों, और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं रिचार्ज एंड बिल पेमेंट वाले ही ऑप्शन के दोस्तों नीचे यहाँ पर हमें शो कर रहा है, देख सकते हैं बड्डी लोन। तो यानी कि दोस्तों हमें कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। आपको भी दोस्तों यहीं पर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आने के बाद आपको यहाँ पर जो है अपना यहाँ पर दोस्तों मोबाइल नंबर डाल देना है, जिससे दोस्तों आप लोग लोन लेना चाहते हैं, जिससे फ़ोन पे अकाउंट अभी आपने बनाया है। तो उसी मोबाइल नंबर को दोस्तों हम यहाँ पर दर्ज करेंगे एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपके मोबाइल नंबर के साथ दोस्तों एक ओटीपी भेजा जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर हमारे मोबाइल पे दोस्तों ओटीपी जो है यहाँ पर भेजा गया। ओटीपी डाल के दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। एंड दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, देख सकते हैं enter your display loan amount, यानी कि दोस्तों आप लोन कितना लेना चाहते हैं, आप कितना आपको पैसे की ज़रूरत है। तो यहाँ पर दोस्तों आप दस हज़ार देख सकते हैं। यहाँ पर मैं अगर यहाँ पर मैं एक हज़ार रुपये डालूंगा तो देख सकते हैं एक हज़ार रुपये लोन नहीं देगा। मैंने आपको फर्स्ट में ही बताया था दोस्तों कि यहाँ पर मैंने दस हज़ार रुपये से लोन लिया था, तो यहाँ पर मैं अभी सिर्फ दस हज़ार ही फिर से अप्लाई कर रहा हूँ। तो उसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे, देख सकते हैं दोस्तों लोन कंपनी हमारे पास आ चुका है बड्डी लोन। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं डिस्प्ले your loan amount, और आपको यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का दोस्तों नंबर डाल देना है और पैन कार्ड का देख सकते हैं इंटर योर पैन नंबर, और यहाँ पर दोस्तों पैन कार्ड का नंबर डालने के बाद आपको फिर से नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं कर देता हूँ। दोस्तों आप ये लोन ले रहे हैं, कितना दिन के लिए आप लेना चाहते हैं, कितना टाइम के लिए लेना चाहते हैं, वो चीज़ आपको यहाँ पर टाइप करना। तो चलिए मैं टाइप कर देता हूँ।
तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आप लोन जो यहाँ पर लेना चाहते हैं आप 60 मंथ के लिए दोस्तों ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं, यहाँ पर मैं क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ पर ज़्यादा मैं नहीं करूँगा, इसे मैं सिर्फ 90 दिन के लिए लेना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैक्सिमम जो है यहाँ पर बारह महीने तक का हम यहाँ पर दोस्तों लोन ले सकते हैं। तो यहाँ पर तो हम क्या करेंगे, डालने के बाद फिर से नेक्स्ट में क्लिक करेंगे दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपके पास इस तरीके का आपको यहाँ पर एक ईमेल आईडी डाल देना होगा जो मैंने यहाँ पर पहले से ही डाल दिया है। और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है सेलेक्ट योर, आप दोस्तों सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, यानी कि आप कहीं पर जॉब करते हैं या आप आ, मतलब कुछ भी नहीं करते। तो यहाँ पर हम दोस्तों सेल्फ में डाल दिए हैं और यहाँ पर दोस्तों डालने के बाद सेल्फ एम्प्लॉयड एंड यहाँ पर दोस्तों प्रोफेशनल, यानी कि आप किस तरीके का काम कर सकते हैं। यहाँ पर हम आ, सिर्फ यहाँ पर छोटा मोटा काम करते हैं तो ये हम डाल दिए हैं। एंड दोस्तों आपके सामने दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है, enter your number work for, यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप जो है यहाँ पर जहाँ पर भी काम करते हैं, जहाँ पर आप वर्क करते हैं वहाँ का दोस्तों आपको यहाँ पर नंबर डालना होगा, यानी कि दोस्तों वहाँ का जो है आप यहाँ पर किस तरीके का काम करते हैं, आप कितना दिन से दोस्तों वहाँ पर काम कर रहे हैं, कितना समय से, वो आपको यहाँ पर डालना होगा। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ दोस्तों, यहाँ पर थ्री ईयर से मैं काम कर रहा हूँ। एंड दोस्तों यहाँ पर फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। आपके सामने दोस्तों पर्सनल डिटेल आ चुका है, देख सकते हैं सेलेक्ट योर प्रोफेशनल डिटेल। तो यहाँ पर दोस्तों आप किस तरीके का काम करते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, किस तरीके का क्या करते हैं, तो ये आपसे दोस्तों पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आप किस कंपनी में काम करते हैं, कंपनी का नेम क्या है, तो वो आप अपने हिसाब से डाल देना। मैं कंपनी में काम नहीं करता हूँ तो मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पर जो पिन कोड आ जाएगा जिस जगह पे अभी आप करेंट में रह रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपका स्टेट वगैरह आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा सारा डिटेल डाल के। दोस्तों एनुअल इनकम आपसे पूछा जा रहा है कितना का आप यहाँ पर इनकम करते हैं, तो यहाँ पर मैं पाँच लाख रुपये डाल देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों डालने के बाद फिर से हम यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं सेलेक्ट योर बिजनेस अकाउंट, यानी कि आप जिस अकाउंट में आप काम करते हैं, यानी कि जिस अकाउंट में पैसा लेते हैं वो दोस्तों बैंक अकाउंट को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर चलिए हम सेलेक्ट कर देते हैं बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट करूँगा। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। एंड दोस्तों आपके सामने देख सकते हैं दोस्तों प्राइमरी अकाउंट, यानी कि दोस्तों आपका जो है जिस पे सेलेक्ट योर प्राइमरी अकाउंट, जैसे कि मैंने आपको बताया था दोस्तों जिस भी फ़ोन पे से दोस्तों आपका जो अकाउंट है उसी अकाउंट को यहाँ पर हम चूज़ करेंगे जिसे लोन लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम आ गया, लास्ट नेम। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है आप जहाँ पर काम कर रहे हैं वो आपका रेंट है या यानी कि अपना है या किस तरीके का है। आप अगर रेंट में रहते हैं दोस्तों तो आप रेंट चूज़ करेंगे, हम अपना में चूज़ करेंगे। कितना टाइम से दोस्तों आप रह रहे हैं वो टाइम यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप मेल हैं या फीमेल है वो आप डालेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर मैं आ, मेल हूँ तो मैं मेल को चूज़ करूँगा। एंड दोस्तों यहाँ पर इस वाले एरो में आपको क्लिक करना। उसके बाद दोस्तों आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं तो यहाँ पर दोस्तों हम सिंगल यहाँ पर चूज़ करेंगे। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फैमिली का दोस्तों डिटेल डालना होगा, जैसे कि आपका फादर नेम और यहाँ पर दोस्तों मदर नेम। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर लोन अमाउंट सारा डिटेल आ चुका है दोस्तों, उसको सारा चीज़ को टर्म एंड कंडीशन करने के बाद सबमिट में क्लिक करेंगे। आपका दोस्तों लोन रिक्वेस्ट यहाँ से ले लिया जाएगा दोस्तों और आपको जो है जैसे दोस्तों आपका लोन अप्रूव हो जाता है आपको दोस्तों एक मैसेज के द्वारा आपको मैसेज भी मिल जाएगा। और दोस्तों आपको ये लोन बड्डी वाला ऑप्शन अगर आपको नहीं मिल रहा है तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको मिल जाएगा हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों। और इस इसी एप्लीकेशन का दोस्तों यूज़ करके मैंने दोस्तों phone pe se loan लिया था, जैसे कि मैंने आपको प्रूफ के साथ ही दिखा दिया। उम्मीद करें दोस्तों आप सभी को जानकारी समझ में आ गया। दोस्तों जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।